29 में पहली बार आगरसर का केंद्र बना माता वैशनो देवी का मंदिर जिसमें एंट्री फिस्ती 50 रुपे गी जो की हमको लेनी पड़ी अंदर जाने से पहले ही जूते रखने के वी 5 रुपे देने पड़े अलिगड में ये मंदिर पहली बार बना है एक बार में 200 लोग दर्सन कर सकते हैं जब आप लोग अंदर जाएंगे तो सबसे पहले आपको बार गंगा के दर्सन करने को मिलेंगे इस टाइम हम लोग नहीं कर पाए क्योंकि सबसे पहले हम गए थे जैसे जैसे आप उपर जाते जाएंगे तो छोटे-छोटे मंदिर बनाए गए हैं जिन में भगवानों की मूर्थियां रखी गई हैं आप ठीक सामने देख सकते हैं मादेव जी की मूर्थी रखी गई है इसी तरीके से आप दर्सन करते हुए जाएंगे और आपको मंदिर मिलते जाएंगे इसी तरीके से मंदिर में आपको चन पादुका, बारगंगा, अर्द कुवारी, हाती मत्ता, बहरो बाबा, माता का भवन आपको देखने को मिलेगा उपर जाते टाइम सबसे पहली गुफा मिली जिसमें हम लोगों को अंदर जाना था इस भवन में लाइट की बहुत अच्छी विवस्ता की है 29 का ये नजारा नाइट में देखने में बहुत जादा अच्छा लगता होगा ये पूरा मंदिर बांस बल्लियों से बना हुआ है जो की देखने में अच्छा लगता है उपर जाते जाते हम पहुंच गए माता वैश्णो देवी के दरवार में ये अव हमारी सेकंड गुफा है गुफा में होते हुए हमको पहुंच नहीं माता के दरवार में लाइट की बहुत अच्छी विवस्ता के गई है और ये है माता का मंदिर पंड़त जी ने सबसे पहले हमें परसाद दिया और तिलक लगाया माता के धर्सन करते ही जैसे हम भार की ओर निकले तो ठीक सामने हमें मिला भैरो बाबा का मंदिर इसी तरीके से आप भी इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके भार आ सकते हैं झार सकते हैं झार सकते हैं